नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में most important one word substitution लिए हैं जो कि सभी गवर्नमेंट exams के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और ये सारे क्वेश्चन बार बार exams में पूछे गए हैं। और इस वीडियो में मैंने थर्टी क्वेश्चन लिए हैं, आप लोगों को जरूर बताना है कि थर्टी में से कितना स्कोर किया है। और टेलीग्राम का जो चैनल का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है सबसे पहला जो क्वेश्चन है life story of a person written by someone else, मतलब किसी दूसरे की लाइफ स्टोरी के बारे में लिखना, तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं बायोग्राफी। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number two, government by the people of the people for the people, लोगों की सरकार, लोगों के द्वारा चुनी गई सरकार को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं डेमोक्रेसी। ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। और आप लोग स्कोर जरूर बताएं कि आप लोगों ने कितना स्कोर किया है थर्टी में से। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है question number third, one who believe in whatever is told, मतलब जो उसको कहा जाता है उस पर वो विश्वास कर लेता है आसानी से, तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं क्रेडुलस, क्रेडुलस कहते हैं। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number four, life story of a person written by himself, मतलब जो अपनी लाइफ स्टोरी खुद लिखता है, मतलब जो अपने बारे में खुद लिखता है अपनी लाइफ स्टोरी के बारे में, तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं ऑटोबायोग्राफी। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number five, government by one person, मतलब जो एक आदमी की सरकार, मतलब एक लोग की सरकार, एक पर्सन की सरकार, तो उसको क्या कहते हैं? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑटोक्रेसी, ऑटोक्रेसी हो जाएगी। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा, मतलब एक आदमी के द्वारा सरकार, मतलब तानाशाही। तो ऑप्शन जो है इसका बी डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है, one who does not easily believe whatever is told, मतलब जो जिसको कहा जाता है वो उस पर विश्वास नहीं करता है आसानी से, मतलब किसी भी बात पे आसानी से विश्वास ना करे, तो उसको कहते हैं इनक्रेडुलस। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा, जो आसानी से विश्वास ना करे। अगला जो क्वेश्चन है question number seven, plants and animals growing और लिविंग इन वाटर, मतलब ऐसे पौध ऐसे पौधे और ऐसे जानवर जो पानी के अंदर रहते हैं, तो इसका जो आंसर हो जाएगा पानी के अंदर रहते हैं या पानी में रहते हैं, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन बी एक्वाटिक। ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eight, animals able to live both और both on land and in water, मतलब ऐसे जानवर जो लैंड पे रहते हैं, मतलब ज़मीन पे रहते हैं और पानी में भी रहते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं एम्फीबियन। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ये बताना है जो जानवर लैंड पे रहते हैं उनको क्या कहते हैं, तो ये आपको बताना है। जो जानवर लैंड पे रहते हैं मतलब ज़मीन पे रहते हैं, उन जानवरों को वन वर्ड में क्या कहते हैं?
और जो ज़मीन और वाटर दोनों में रहते हैं उसको कहते हैं एम्फीबियन, और जो केवल पानी में रहते हैं तो उसको कहते हैं एक्वाटिक। अब आपको ये बताना है कि जो लैंड पे रहते हैं मतलब ज़मीन पे रहते हैं उनको क्या वन वर्ड में कहते हैं, तो आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। अगला जो क्वेश्चन है question number nine, animals which give milk, मतलब ऐसे जानवर जो दूध देते हैं तो उसको कहते हैं मैमल्स। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो टेन है ये है four footed animal. Four footed animal मतलब जो जानवर जिन जिन जानवरों के चार पैर होते हैं तो उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं क्वाड्रोपेड। क्वाड्रोपेड ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eleven, one who loves mankind, मतलब जो मानव जो मानव जाति से प्यार करता है तो उसको क्या कहते हैं, तो उसको वन वर्ड में कहते हैं फिलेंथ्रोपिस्ट। फिलेंथ्रोपिस्ट कहते हैं। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगला जो क्वेश्चन है question number twelve, one who hates mankind, मतलब जो मानव जाति से नफरत करता है तो उसको वन वर्ड में क्या कहते हैं, तो इसका जो आंसर हो जाएगा मिसनथ्रोप। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirteen, one who one for whom the world is home, मतलब ऐसा आदमी जो पूरे संसार को अपना घर समझता है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा कॉस्मोपॉलिटन। कॉस्मोपॉलिटन हो जाएगा इसका आंसर, मतलब जो कोई ऐसा बंदा जो पूरे संसार को अपना घर समझता है तो उसको कहते हैं कॉस्मोपॉलिटन। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number fourteen, a person who looks at the dark side of a thing, मतलब जो ऐसा व्यक्ति जो निगेटिव सोचता है या निगेटिव थॉट्स रखता है तो उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं पेसिमिस्ट। जो नकारात्मक सोचता है, नकारात्मक रखता है अपने अंदर, तो उसको कहते हैं पेसिमिस्ट। ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number fifteen, a person who looks at the bright side of a thing, मतलब जो आशावादी होता है, मतलब जो अच्छा सोचता है तो उसको कहते हैं ऑप्टिमिस्ट। तो ऑप्शन जो है इसका जो है आशावादी हो जाएगा और ये होता है निराशावादी। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number sixteen, one who knows everything, मतलब जो सब कुछ जानता है, जो सब कुछ जानता है तो उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं ओमनीसिएंट। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number seventeen, one who is present everywhere, मतलब जो हर जगह उपस्थित है तो उसको क्या कहते हैं, ओमनी प्रेजेंट। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eighteen, one who is all powerful, मतलब जो बहुत ही सर्वशक्तिमान है तो उसको क्या कहते हैं वन वर्ड में, तो उसको कहते हैं ओमनीपोटेंट। ओमनीपोटेंट कहते हैं सर्वशक्तिमान को। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगला जो क्वेश्चन है question number nineteen, one who collects stamp, मतलब जो स्टाम्प को कलेक्ट करता है मतलब इकट्ठा करता है तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं फ्लैटिलिस्ट। फ्लैटिलिस्ट ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty, one who walks in sleep, मतलब जो सोते समय चलता है, मतलब सोते समय टहलता है। जैसे कुछ होते हैं ना जो सपने में अचानक से टहलने लगते हैं, आंखें बंद हैं लेकिन टहल रहे हैं, पता नहीं कैसे, जो सोते समय वॉक करते हैं, तो उसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा सोमनाबुलिस्ट। सोमनाबुलिस्ट, तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty one, one who talks in sleep, मतलब जो सोते समय बड़बड़ाते हैं, बोलते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? सोमिनेलोक्विस्ट। सोमिनेलोक्विस्ट, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty two, one who treats mental illness, मतलब जो मानसिक, जो मानस, जो, जो है मस्तिष्क का, मतलब मस्तिष्क की जो बीमारी होती है उसका ट्रीटमेंट करता है, तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं साइकिएट्रिस्ट। साइकिएट्रिस्ट कहते हैं उसको, तो आप इसको याद रखें। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो थ्री है, वन हु हेट्स वोमेन, मतलब जो वोमेन से नफरत करता है तो उसको क्या कहते हैं? जो वोमेन से नफरत करता है तो उसको कहते हैं मिसोगेनिस्ट। मिसोगेनिस्ट कहते हैं, तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty four, one who does not believe in God, मतलब जो भगवान पर भरोसा नहीं करता है, जो भगवान में भरोसा नहीं करता है तो उसको कहते हैं आथीस्ट। आथीस्ट कहते हैं जो नास्तिक होता है, तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty five, one who believes in God, मतलब जो भगवान में भरोसा करता है तो उसको क्या कहते हैं? आस्तिक कहते हैं उसको, तो ये हो जाएगा थीस्ट, तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty six, one who lives on flesh, मतलब ऐसा जो व्यक्ति जो मांस खाता है तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं कार्निवोरस, तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty seven, one who does not eat flesh, मतलब जो मांस नहीं खाता है तो उसको कहते हैं वेजिटेरियन, तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty eight, one who lives on human flesh, मतलब जो मानव का फ्लेश खाता है, मतलब मानव का मांस खाता है तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं कैनिबल, तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty nine, one who lives on grass, मतलब जो घास खाता है तो उसको इसका जो आंसर हो जाएगा हेर्बिवोरस, तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, इस वीडियो का last, one who can eat all kinds of food, मतलब जो सब कुछ खाता है तो उसको कहते हैं ओमनीवोरस, तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। आप लोग जरूर बताएं कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है, और आप लोगों को जो मैंने पूछा था क्वेश्चन, जो लैंड पे ऐसे जानवर जो लैंड पे रहते हैं उसका भी आपको कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।